Hey guys, this is boy Aman Datrwal. कैसे हो आप सभी लोग? Welcome to Apni Kaksha channel. आज आप सभी लोगों के लिए एक और नया चैप्टर सेमीकंडक्टर्स के नोट्स आप सभी लोगों के लिए लाए गए हैं। इसके अंदर आपकी ए टू जेड पूरी एनसीईआरटी की थ्योरी, board exam के लिए एक नंबर के नोट्स हैं जो कि आपको सत्तर में से सत्तर लाने में सहायता दे रहे होंगे। पिछले दस साल के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं वो भी इसके अंदर टॉपिक वाइज मार्क्ड हैं। जितने भी बच्चे हो यार ढीले मत पड़ जाना कोरोना की वजह से कि ये जो एक्स्ट्रा हमें छुट्टियाँ मिली हैं, board exam शिफ्ट हुआ है, इस दौरान काफ़ी बच्चे मेहनत करके अपना बैकलॉग कवर कर रहे हैं। आप कहीं ढीले पड़ के अपना परफॉर्मेंस गेम वीक कर लो, ठीक है। तो आपको भागते ज़रूर जाना है, आखिरी के दो महीने बच गए हैं रेस के लगभग। तो जैसे ही आप इनको यार डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नोट्स मिल रहे होंगे, पर मैं चाहता हूँ आप दो मिनट मेरे को और दो। आपको पता चल रहा होगा कौन कौन सा टॉपिक जैसे दो हज़ार पंद्रह में पूछा गया है, उसी प्रकार से सारे टॉपिक आपको पता चल रहे होंगे। इसके अंदर यार एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, जैसे कुछ टॉपिक हैं सेमीकंडक्टर डायोड, ये चार साल आपका पूछा गया है, फिर रेक्टिफायर वगैरह जैसे, अब ये देखो पी वाई क्यू हैं, तो न्यूमेरिकल्स जैसे हो गए छोटे छोटे वन मार्कर, वो भी यहाँ पे सारे के सारे इनकॉर्पोरेटेड हैं। ये रेक्टिफायर है, ये पाँच छः साल आपका पूछा गया है। डायग्राम सारे के सारे जो यहाँ पे लिखा हुआ है उसी प्रकार से आपको अपने पेपर के अंदर सारी चीज़ें लिख के आनी है। प्रिंटेड नोट्स हैं, सबसे सुंदर बात तो ये है, और उससे भी अच्छी बात यह है कि कंप्लीट हैं, ये बनाए गए हैं उन लोगों द्वारा जिनके टॉपर हैं, खुद इसके ऊपर सारी टीम बैठी हुई है, तब जाके ये आउटपुट में निकले हैं। और बाकी सारे चैप्टर जो हैं यार वो भी इसी प्रकार से डाले हुए हैं। अब आपके कुछ टॉपिक हैं जिनको रेड स्टार गया है। रेड स्टार का मतलब ये नहीं कि वो इंपॉर्टेंट हैं, रेड स्टार का मतलब ये है कि जो आपका ट्वेंटी ट्वेंटी से ट्वेंटी वन वाला स्टूडेंट है उसके सिलेबस में से ये चीज़ कट गई थी। वो बच्चे जिनका तीस परसेंट सिलेबस रिड्यूस हुआ था, वो बच्चे जिनका कोरोना की वजह से board exam शिफ्ट हुआ है, उन बच्चों को ये चीज़ें नहीं पढ़नी है। अब जो नया बैच आया ट्वेल्थ का, क्या उसको भी नहीं पढ़नी? उसका जैसे ही यार न्यू सिलेबस आ रहा होगा, कुछ और गाइडलाइंस आएंगी, वैसे ही हम यार अपडेट कर देंगे। प्लस जैसे ही इस साल का board exam खत्म होगा, अभी तो उन बच्चों को प्रेफरेंस दी जाएगी जिनका board exam अभी हुआ ही नहीं, तो उनके हिसाब से डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नोट लिख रखें। जैसे ही इनके बोर्ड खत्म होंगे फिर आपके नए टॉपिक के हिसाब से स्टार भी बदल जाएंगे कि सिलेबस में क्या अपडेट आया है। तो तब तक के लिए जनाब all the best, love you all, take care, और बढ़िया दम लगा के आपको अच्छे वाले हिसाब से पढ़ना है। ज़िंदगी जो है, एक चीज़ याद रखना, ये सिर्फ आपके board exam तक सीमित नहीं है, सिर्फ आपके कॉलेज की प्लेसमेंट तक सीमित नहीं है, रेस अगले तीस चालीस साल की है, तो उस हिसाब से विजन लेके आपको हमेशा भागना है। तो एक पॉइंट आएगा जब आप प्रोसेस को लव करना स्टार्ट कर दोगे। अभी शायद आप पढ़ाई को उतना प्यार नहीं कर पा रहे होगे, पर जब तक यार लाइफ में एक बड़ा क्राइसिस नहीं आएगा, क्राइसिस मतलब जब तक आप तपोगे नहीं बहुत ज़्यादा, जब तक लोहे को तपाया नहीं जाता तब तक वो शेप नहीं लेता। आपका भी ये तपने वाला समय चल रहा है। हर एक चैलेंज, हर एक प्रेशर को एक चैलेंज की तरह देखो कि यार हाँ मैं और प्रेशर अपने ऊपर ले सकता हूँ, मैं और मेहनत कर सकता हूँ। कल मैं आठ घंटे पढ़ा, आज साढ़े आठ नौ, कल मैं दस घंटे पढ़ा, आज ग्यारह घंटे मैं पुश कर सकता हूँ। डिस्ट्रैक्शंस को कट करना है, वरना हम वो व्यक्ति बन जाएंगे जो कमरे को पोछा लगा के साफ कर रहा है और दूसरी खिड़की से कूड़ा भी डाल रहा है, ठीक है। तो तब तक के लिए जनाब टेक केयर। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नोट्स हैं, उन्हें डाउनलोड करें, बाकी नोट्स का भी पूरा फ़ायदा उठाएं। Bye bye.